हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से आपका Jaya International में स्वागत है। आज आपको बताने वाला हूँ Bihar state HRD attestation के बारे में, उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, कितने टाइम लगते हैं और क्या-क्या और कौन-कौन से यूनिवर्सिटी के सर्टिफिकेट अटेस्ट होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और उसके बारे में आपको लेटेस्ट अपडेट करवाते हैं। फर्स्ट तो आपको बिहार में कोई भी सर्टिफिकेट अगर प्राइवेट यूनिवर्सिटी का है तो वो Hrd Attestation नहीं होता है। जो भी सर्टिफिकेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से इशू है वही सर्टिफिकेट अटेस्ट होते हैं और उसमें लगभग 30 से 40 वर्किंग डेज का टाइम लग जाता है और यूनिवर्सिटी वेरिफिकेशन होने के बाद ही आपका सर्टिफिकेट HRD department वाले अटेस्ट करके देते हैं। अब आपको बताते हैं उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होता है। तो बिहार में HRD कराने के लिए सबसे पहले तो टेंथ का सर्टिफिकेट चाहिए, टेंथ प्लस टू का सर्टिफिकेट चाहिए और दोनों टेंथ के सर्टिफिकेट और टेंथ प्लस टू के सर्टिफिकेट दोनों का मार्क लिस्ट की कॉपी भी चाहिए। उसके बाद जो डॉक्यूमेंट आपको HRD attest कराना है, जैसे कि डिग्री, डिप्लोमा जो भी है आपका, अगर आपको Hrd Attestation कराना है तो वो आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट चाहिए। उसके बाद सारे सेमेस्टर के मार्क लिस्ट की फ़ोटोकॉपी चाहिए, पासपोर्ट की कॉपी चाहिए, दो फोटोग्राफ चाहिए, जॉब ऑफर लेटर की कॉपी चाहिए। ये सारे होने के बाद आपके डॉक्यूमेंट HRD attest हो जाएंगे। तब भी आपको और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे को व्हाट्सएप करके ले सकते हैं। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और लेटेस्ट अपडेट पाते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।